नमस्कार दोस्तों आप सबोका स्वागत है कलास तेंथ बिग्योन का अबजेक्टिव प्रकास प्रावर्तन और अफवर्तन का यह सभी प्रश्ण बिहार बोर्ड मैट्रिक फैनल प्रिक्षा बिग्योन में पूछे जाते हैं तो आप इस वीडियो को आन तक ज़र देखें क्योंकि बिलकुल ऐसे ही अबजेक्टिव आपको बिहार बोर्ड मैट्रिक फैनल प्रिक्षा बिग्योन में हूब बहु पूछे जाएगा तो देखिए पहला प्रश्ण है किस दर्पन से बस्तू का बड़ा परतिविम बनता है तो आप्सन नंबर बी बिलकुल सही है अप्तल दर्पन से बस्तू का बड़ा परतिविम बनता है अगला प्रशन देखिए प्रशन है निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए पड़ियूक्त नहीं क्या जा सकता है तो मिट्टी मिट्टी का पड़ियोग लेंस बनाने के लिए नहीं क्या जा सकता है जल, कांच, प्लास्टिक का पड़ियोग हो सकता है लेकिन मिट्टी का नहीं अगला प्रस्न देखिए प्रस्न है किसी बीम का अप्तल दर्पन द्वारा बना परती बीम आवासी, सीधा, तथा बीम से बड़ा पाया गया है बस्तु की इस्थिती कहां होनी चाहिए प्रस्न करा है किसी बीम का अप्तल दर्पन द्वारा बना परती बीम आवासी, सीधा, तथा बीम से बड़ा पाया गया है बस्तु की इस्थिती कहां होनी चाहिए तो दर्पन के धुरूप तथा मुख्य फोकस के बीच दरपन के दुरूप तथा मुख्य फोकस के बीच होना चाहिए अगला प्रशन देखिए प्रशन है किसी बीम का वास्तविक तथा समान साइज का परतिबिम प्राप्त करने के लिए बीम को उत्तर लेंज के सामने कहां रखेंगे किसी बीम का वास्तविक तथा समान साइज का परतिबिम प्राप्त करने के लिए बीम को उत्तर लेंज के सामने कहां रखेंगे तो उप्सन नमर बी बिल्कुल सही है फोकस दूरी की दुगूनी पर उप्सन भी सही है किसी गोलिये दरपन तथा किसी पतले गोलिये लेंज दोनों की फोकस दूरी माइनस 25 सेंटिमीटर है दरपन तथा लेंज संभवत है तो दोनों होगा अप्तल लेंज होगा या अप्तल दरपन होगा उप्सन नमर बी चाहिए ए ए उप्सन नमर ए सही है दोनों क्या होगा अप्तल लेंज होगा और अप्तल दरपन होगा किसी दरपन से आप किसी दरपन से आप चाहे कितनी ही दूरी पर खरे हो आपका परतिविम सदेप सिधा प्रतित होता है संभवत दर्पन है यानि प्रश्न कारा है कि आप कितने भी दूरी पर रहेंगे तो आपका परतिविम जो बनेगा सदेप सिधा प्रतित होता है तो वह कौन सा दर्पन होगा तो सम्तल या अप्तल दर्पन सम्तल या अप्तल दर्पन में आप कहीं भी दूर खड़े रहेंगे तो आपका प्रतिविम बनेगा तो वह प्रतित होगा की सिधा है अगला प्रश्ण है किसी दर्पन से हमेशा बस्तु से छोटा प्रतिविम प्राप्त होता है किस दरपन से हमेशा बस्तू से छोटा परतिविन प्राप्त होता है तो उत्तल दरपन से बस्तू से हमेशा छोटा परतिविन प्राप्त होता है माइनस चार दी छमता वाले अप्तल लेंज की फोकस दूरी होगी माइनस चार दीव छमता वाले अप्तल लेंज की फोकस दूरी होगी 25 से में जब परकास की किरन हावा से काँच में परवेश करती है तो मूर जाती है अभीलम के निकट अभीलम के निकट अप्सन अमर 20 सही है जब परकास की कीरन हावा से काँच में परवेश करती है तो मूर जाती है अभीलम के निकट अगला परहन देखिए परकास का वर्न विच्छेपन किस उपकरण से समभब होता है प्रकास का वर्न बिचेपन किस उतरन से सम्भव होता है तो फ्रीजम, ओप्शन नमर सी सही है, फ्रीजम से होता है साईड मिरर के रूप में पड्युक्थ होता है उप्शन नमर बी सही है, उत्तल दर्पन ऐंदर धनुस का बनना किस परिगटनों पर अधारित है इंद्रधनुस का बनना किस पड़ी घटना प्रधारित है तो प्रकास का वर्न वीचेपन औक्सन सी सही है किसी दर्पन से बस्तू को कहीं भी रखने से बस्तू के बरावर अकार का सिधा परतिविम बनता है तो दर्पन होगा किसी दर्पन से बस्तु को कहीं भी रखने से बस्तु के ब्रावर अकार का सीधा परतिविम बनता है तो दर्पन होगा समतल दर्पन समतल दर्पन जो हम लोग घर में यूज करते हैं आईना किसी उत्तल लेंस का फोकस दूरी 50 से में है तो उसकी छमता होगी तो पलस 2D होगा उसका पलस 2D छमता होगा अगर किसी अप्तल दर्पन की फोकस दूरी F तथा वक्रता तिर्जया R होतो अगर किसी अप्तल दर्पन की फोकस दूरी F तथा वक्रता तिर्जया R होतो F बराबर होगा RY2 F बराबर होगा RY2 option A सही है अप्तल दर्पन से प्रावर्तन के बाद कीरन किस बिंदू से गुजरेगी तो एप से ओप्शन नमबर भी सही है एप से गुजरेगी किसी उत्तल लेंज की फोकस दूरी हमेशा होती है किसी लेंज की फोकस दूरी हमेशा होती है पलस माइनस दोनों हो जाएगा अप्शन नमर डिस है अगला प्रण देखिए किसी गोलिय दर्पन की वखता तिर्जा पचास से में है तो उसकी फोकस दूरी क्या होगी तो आधी हो जाएगी किसी गोलिये दरपन की वर्गता तिरजिया पचास सेमी है तो उसकी फोकस दूरी कितनी हो जाएगी आधी हो जाएगी ओप्सन नमर सी सही है पच्ची सेमी निम्न में से कौन सापदार्थ लेंस बनाने के लिए परयोग नहीं क्या जा सकता है तो मिट्टी मिट्टी का पड़योग नहीं क्या जा सकता है लेंस बनाने में तो दोस्तों अगर आप देखते हैं यहां तक आए हैं तो कोमेंट करके बताईए कि आप पहले से कितने प्रशन का उत्तर साही से जान रहे थे और हाँ वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों में सेयर करें अ झाल झाल झाल